तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के एक नए अपडेट के बारे में, आप बोल सकते हैं whatsapp के एक नए फीचर के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, whatsapp धीरे धीरे अपने whatsapp को अपडेट करता जा रहा है और नए नए फीचर्स को वहाँ पर ऐड करता जा रहा है। दोस्तों जो आज का अपडेट है, वो आज का जो नया फीचर्स है बहुत ही कमाल का फीचर है, बहुत ही फायदे वाला है। दोस्तों आपको पता होगा whatsapp पर बहुत सारे मैसेज वायरल होते हैं, कुछ फेक मैसेज भी वायरल होते हैं। तो उसके लिए उन्होंने एक ऑप्शन निकाला गया है, आप एक पर्टिकुलर मैसेज को भी रिपोर्ट कर सकते हो। वहाँ पर whatsapp उन मैसेज को पढ़ेगा, उसको समझेगा, अगर वो उनको लगता है कि इसमें कुछ गलत है तो वो उस पर कार्रवाई करेगा। तो ये लेटेस्ट नया फीचर ऐड कर दिया गया है। आप पर्टिकुलर एक सिंपल से एक मैसेज को या कोई भी इमेज हो वहाँ पर आप उसको रिपोर्ट कर सकते हैं। बाद में उस चीज़ पे वो जो भी बैकग्राउंड में वर्क करेगा उसके बारे में क्लियर नहीं करा गया, बट आप एक पर्टिकुलर मैसेज को भी रिपोर्ट कर सकते हैं। जो कि पहले क्या था, आप पूरे कॉन्टैक्ट को रिपोर्ट कर सकते थे, बट आप एक पर्टिकुलर मैसेज को भी वहाँ पर रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये नया फीचर आपको कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करना है, तो आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के नए फीचर के बारे में, जिसका नाम है स्पेसिफिक मैसेज रिपोर्ट, या बोल सकते हैं एक सिंगल मैसेज को भी आप वहां पर रिपोर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले अगर आपके पास whatsapp का बीटा वर्जन है तो आपको ये एंड्रॉइड या iOS है, आपको दोनों पे ये मिल जाएगा। अगर आपके पास नॉर्मल वर्जन है तो आपको थोड़ा वेट करना रहेगा। तो आपको सबसे पहले करना क्या है, अपने whatsapp को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर उसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको किसी भी अपनी पर्टिकुलर एक चैट पे चले जाना। लाइक मैं अपनी ही चैट पे आ गया हूँ और मैंने यहाँ पर एक पर्टिकुलर मैसेज करा है, हाय, आपको दिख रहा होगा। अगर मैं इसको यहाँ पर प्रेस करके रखूँगा, यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आप देख रहे हैं 3 डॉट्स का जो ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप यहाँ पर रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आप एक पर्टिकुलर मैसेज को रिपोर्ट कर पा रहे हैं। आप देख रहे होंगे this message will be forwarded to WhatsApp, this message, this business will not be notify. मतलब कि जिस अकाउंट का है उसको नोटिफिकेशन भी नहीं जाएगी और आपका जो मैसेज है आप जिसको रिपोर्ट करना चाहते हैं ये रिपोर्ट हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो इस बिजनेस अकाउंट के बंदे को ब्लॉक भी कर सकते हैं, क्योंकि ये मेरा बिजनेस अकाउंट है इसलिए आपको बता रहा है this business account will be block. अगर आप किसी कॉन्टैक्ट में भी जाएंगे या कहीं चैट में भी हो तो आप इसको कहीं भी कर सकते हैं। लाइक अब मैं यहाँ कोई फ़ोटो वोटो भेजी होगी तो मैं फ़ोटो को बता देता हूँ। लाइक ये फ़ोटो है, अब मैं इस फोटो को भी रिपोर्ट करना चाहूँ, मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो पहले मुझे इसको डाउनलोड करना रहेगा। तो ये आ गया। जैसे मैंने सिंगल इसको क्लिक कर लिया है, यहाँ पर आ गया हूँ। सिंगल सेलेक्ट करने के बाद मुझे यहाँ पर रिपोर्ट पे क्लिक करना है। तो सिंपल ही वही का वही मैसेज आपको मिल जाएगा, this message will be forwarded to WhatsApp, this business will not be notify. मतलब कि जिस अकाउंट से को, मतलब मान लीजिए मैंने अपने अकाउंट से भेजा है तो उस बंदे को पता भी नहीं चलेगा कि आपने उस मैसेज को रिपोर्ट कर दिया गया है। whatsapp उसको रीड करेगा, उसके बाद जो भी वो एक्शन ले उसके बाद ले सकता है। अगर आप चाहें तो उस बंदे को यहाँ पर ब्लॉक भी कर सकते हैं और सिंपली आपको यहाँ पर रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है और वहाँ पर ये रिपोर्ट हो जाएगा। आप ये सब चीज़ें मैसेज पे, एक नॉर्मल चैट पे भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप कोई ग्रुप में हो तो ग्रुप में भी आप ऐसा कर सकते हैं। आप कोई भी मैसेज होंगे, आप ये देख रहे हैं जैसे कि इतने सारे यहाँ पर कोई भी मैसेज में किसी को भी यहाँ पर ले लेता हूँ। ये जैसे ऑडियो है, मैंने यहाँ ऑडियो पर भी क्लिक करा, अगर ये ऑडियो पे भी मैंने क्लिक करा या थ्री डॉट्स पे गया, रिपोर्ट पे गया, मतलब ऑल मैसेज पे आप यहाँ पर रिपोर्ट कर सकते हो। आपको दिख रहा होगा, सिंपली आप उस पर टैप करना है, उसको वहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है, रिपोर्ट पे क्लिक करना है और वहाँ पर आप रिपोर्ट कर पाएंगे एक पर्टिकुलर मैसेज को, या बोल सकते हैं स्पेसिफिक मैसेज को whatsapp के अंदर। उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you.